जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 अगस्त से 25 अगस्त तक के मीन राशिफल के बारे में। मीन राशि वाले लोगों के लिए अगस्त का ये सप्ताह कैसा रहेगा? तो आगे बढ़ने से पहले मेरा आपसे अनुरोध है, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस राशि वाले लोगों के लिए ये सप्ताह बड़ा ही अच्छा रहेगा, यादगार रहेगा और उपलब्धियों वाला रहेगा। सरकार से जुड़े मामलों में आपको प्रगति मिलती हुई दिखाई दे रही है। कार्य योजनाओं के प्रति विचार विमर्श होगा। नए योजनाएं आप बना सकते हैं। आप इस सप्ताह ऊर्जा से भरे हुए रहेंगे और अनचाहे अनदेखे मुनाफे भी इस सप्ताह आपको मिल सकते हैं। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेगी। मस्तिष्क को थोड़ा आराम देने का आप इस समय प्रयास करेंगे। व्यापार के नए अवसर आपको इस समय मिल सकते हैं। नौकरी करने वालों के लिए तरक्की का समय है। वैवाहिक जीवन में इस समय मधुरता बनी रहेगी। ये एक स्पष्ट राय बनाकर जो आपने निर्णय लिया है उसे आप पूरा कर पाएंगे। नौकरी के लिए यदि आपने अप्लाई किया हुआ है तो खुशखबरी मिल सकती है, रोजगार की प्राप्ति आपको हो सकती है। सामाजिक मोर्चे पर सामाजिक स्थिति में आपके मान सम्मान में आपके बढ़ोतरी होगी। किसी शादी समारोह में आप इस समय हिस्सा ले सकते हैं। सकारात्मक व्यवहार आपका इस पूरे सप्ताह रहने वाला है और आपके जीवन में प्यार भी इस समय महक सकता है। आप अपने फिजूल खर्ची को लेकर थोड़ी सी सावधानी ज़रूर बरतें और अपने स्वास्थ्य को लेकर सचेत रहें। इस सप्ताह जो आपका शुभ रंग है वो गहरा नीला है, शुभ अंक है वो पंद्रह है यानी फिफ्टीन। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।